नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के ताज़ा मौसम समाचार के इस वीडियो में। दोस्तों, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग डिपार्टमेंट ने मौसम के भयंकर रूप के चलते कई राज्यों में चेतावनी जारी कर दी है। साथ ही कई राज्यों में रेड अलर्ट की घोषणा भी कर दी गई है। दोस्तों, देश भर के कई राज्यों में खतरनाक मूसलाधार भारी बारिश, भयंकर आंधी तूफान और भारी बर्फबारी के साथ बड़े बड़े ओले गिरने से कई राज्यों में बेहद भयंकर और खराब स्थिति बन सकती है। वहीं दोस्तों, देश के कई हिस्सों में शीतलहर चलने की भी चेतावनी जारी की गई है। तो दोस्तों, अगर आप भी भारत के किसी भी गाँव या राज्य में रहते हैं तो इस खबर को बिना भगाए एकदम आखिरी तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक भी कर दे और नीचे कमेंट करके अपने राज्य, अपने गाँव का नाम जरूर लिखें ताकि आपके राज्य, जिला और गाँव से जुड़े ताजा मौसम समाचार हम आपको लाकर देते रहे। दोस्तों, जनवरी का महीना शुरू हो चुका है। ठिठुरन वाली ठंड लोगों को परेशान करने लगी है। पहाड़ों पर बर्फबारी हो रही है, जिसका असर मैदानी इलाकों में भी नजर आ रहा है। देश के अधिकतर राज्यों में तापमान में लगातार गिरावट हो रही है। झारखंड में बारिश की संभावना नजर आ रही है। उड़ीसा में शीतलहर का कहर लोगों को परेशान कर रहा है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार अगले सात दिनों तक देश की राजधानी दिल्ली का न्यूनतम तापमान सात से ग्यारह डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान अठारह से बीस डिग्री सेल्सियस के बीच रिकॉर्ड किया गया। वहीं पूरे हफ्ते राजधानी में कोहरा नजर आया। दोस्तों, छत्तीसगढ़ में एक बार फिर मौसम करवट ले सकता है। पश्चिमी विक्षोभ की वजह से नए साल की शुरुआत बारिश के साथ हो सकती है। एक जनवरी से सरगुजा संभाग के कई इलाकों में बारिश की संभावना है। दो और तीन जनवरी को बस्तर संभाग समेत छत्तीसगढ़ के अधिकांश जिलों में बारिश देखने को भी मिल सकती है। वहीं स्काईमेट वेदर के अनुसार दो से पाँच जनवरी के बीच पश्चिमी हिमालय में छिटपुट हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। तीन जनवरी तक उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में छिटपुट हल्की बारिश की संभावना है। अगले दो से तीन दिनों के दौरान पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में और अगले अड़तालीस घंटों के दौरान हरियाणा और पूर्वी उत्तर प्रदेश में घने से बहुत घना कोहरा छाया नजर आ सकता है। दोस्तों, राजस्थान के पूर्वी और पश्चिमी हिस्सों में कुछ स्थानों पर ठंडी हवा चलने और अधिकतम तापमान में गिरावट के कारण दिन में भी ठिठुरन महसूस की गई है। मौसम विभाग के अनुसार बीते चौबीस घंटों के दौरान पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान के कुछ हिस्सों में अधिकतम तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। इसके अनुसार पूर्वी राजस्थान के पिलानी में अधिकतम तापमान 16 डिग्री सेल्सियस, धौलपुर में 17.2 डिग्री सेल्सियस, कोटा में 18.4 डिग्री सेल्सियस, वनस्थली में 19.6 डिग्री सेल्सियस, सवाई माधोपुर में 19.9 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। दोस्तों, कश्मीर में न्यूनतम तापमान जमाव बिंदु से नीचे रहने के कारण पूरी घाटी शीतलहर की चपेट में रही है। वहीं जम्मू कश्मीर और ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर में न्यूनतम तापमान शून्य से नीचे 3.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। दिसंबर माह में कश्मीर में कुछ बर्फबारी और बारिश हुई, जिसके परिणाम स्वरूप लंबे समय तक शीतलहर की स्थिति बनी रही। वहीं दोस्तों, बिहार के कई इलाकों में सुबह कोहरा छाया रहा। प्रदेश में नए साल के आगमन से ठीक पहले बिहार में तेजी से ठंड बढ़ चुकी है। पछुआ एवं उत्तर पछुआ हवा की तरह पटना सहित बिहार के पच्चीस जिलों में ठंड में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। धूप नहीं निकलने से पटना सहित दक्षिण बिहार के कई जिलों में शीतलहर जैसे हालात हो गए हैं। दोस्तों, स्काईमेट वेदर के अनुसार तमिलनाडु के कुछ स्थानों पर तथा दक्षिणी केरल, लक्षद्वीप के कुछ हिस्सों, अंडमान और निकोबार और दक्षिणी द्वीपों और पूर्वोत्तर भारत में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों, पश्चिमी हिमालय में छिटपुट हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। एक से लेकर तीन जनवरी के बीच उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में छिटपुट हल्की बारिश संभव है। वहीं अगले दो से तीन दिनों के दौरान पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में और अगले अड़तालीस घंटों के दौरान हरियाणा और पूर्वी उत्तर प्रदेश में घने से बहुत घना कोहरा छा सकता है। वहीं अगले 24 घंटों के दौरान उत्तराखंड, उत्तरी मध्य प्रदेश, उत्तरी राजस्थान, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार, असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में घना कोहरा छा सकता है। पंजाब, हरियाणा के कुछ हिस्सों और उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में उत्तरी राजस्थान में एक या दो स्थानों पर ठंडे दिन की स्थिति संभव है। दोस्तों, उत्तराखंड के पर्वतीय क्षेत्र में बर्फबारी के बाद सर्द हवाओं ने प्रदेश भर में कपकपी बढ़ा दी है। वहीं मैदानी क्षेत्रों में घना कोहरा दोहारी बढ़ा रहा है। हरिद्वार, उधम सिंह नगर समेत अन्य मैदानी क्षेत्रों में लोग सुबह धूप के लिए तरस रहे हैं। वहीं उत्तराखंड में ऊंची चोटियों पर कुछ दिन पहले हुई बर्फबारी ने प्रदेश के मौसम पर छाप छोड़ दिया है। पहाड़ से लेकर मैदान तक ठिठुरन का आलम है। दिन भर चल रही सर्द हवाएं कपकपी छुड़ा रही है। हालांकि मैदानी क्षेत्र में मौसम शुष्क बना है और घना कोहरा दुश्वारियां बढ़ा रहा है। उधम सिंह नगर और हरिद्वार के कोहरे से जनजीवन प्रभावित है। खासकर लक्सर, रुड़की, पंतनगर और खटीमा कोहरा सर्वाधिक प्रभावित है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश के ज्यादातर क्षेत्रों में मौसम शुष्क रहने के आसार है। अगले कुछ दिन मैदानी क्षेत्रों में घना कोहरा छा रह सकता है, जिससे सर्दी का सितम बढ़ने और पारे में गिरावट आने की भी आशंका है। घने कोहरे को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। तो दोस्तों, आज के मौसम समाचार की वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम मौसम समाचार अपने मोबाइल पर फ्री में पाने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।